करीब 50 साल के बाद स्क्रीन पर एक साथ वापसी कर रहे हैं Dharmendra और Mumtaz. कहा जाता है कि बॉलीवुड एक्ट्रेस Mumtaz अपने जमाने की सबसे खूबसूरत एक्ट्रेस रही, लेकिन 1973 के बाद Dharmendra के साथ Mumtaz ने कोई फिल्म नहीं की, ना ही कभी इनके साथ में स्क्रीन शेयर की। अब पूरे 50 साल के बाद दोनों की जोड़ी ऑडियंस का दिल जीतने एक बार फिर से आ रही है, वो भी Indian Idol 13 के सेट पर। टीवी के फेमस शो Indian Idol 13 में इस बार इतिहास रचने जा रहा है। Dharmendra और Mumtaz की जोड़ी एक बार फिर से स्क्रीन पर नजर आने वाली है और ऐसा कुछ एक दो साल में नहीं बल्कि पूरे 50 साल के बाद होने वाला है। मेकर्स ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर किया है जिसकी चर्चा फैंस के बीच काफी चल रही है। वीडियो में आदित्य नारायण, Dharmendra और Mumtaz का एक अलग अंदाज देखने को मिल रहा है। वीडियो की शुरुआत होती है आदित्य नारायण से। वो कहते हैं कि इस बार सिंगिंग रियलिटी शो में एक नहीं बल्कि दो इतिहास रचने वाले हैं। पहला ये कि Dharmendra और Mumtaz पूरे 50 साल के बाद स्क्रीन शेयर करते नजर आएंगे। दोनों ने साथ में दो फिल्में की थी, लोफर और झील के उस पार। दोनों ही फिल्में 1973 में आई। और दूसरा ये कि Mumtaz को आज से पहले कई शोज में बतौर गेस्ट बुलाया गया, हजार मिन्नतें भी की गई लेकिन ये नहीं मानी। किसी भी शो का हिस्सा आज से पहले नहीं बनी है Mumtaz और पहली बार टीवी पर आपको नजर आने वाली है बॉलीवुड की खूबसूरत एक्ट्रेस Mumtaz. Mumtaz पहली बार अपनी मर्जी से फेवरेट सिंगर से मिलने आ रही है, वो भी Indian Idol 13 में। आदित्य नारायण जब ये इंट्रोडक्शन Dharmendra और Mumtaz का दे रहे थे तभी दोनों के बीच एक Romantic एंगल बनता नजर आया। Mumtaz बार बार Dharmendra के कंधे पर अपना सिर रखती नजर आई, उनका हाथ थामे नजर आई। वहीं Dharmendra के चेहरे पर भी मुस्कान दिखी। कहा जाता है कि Mumtaz अपने जमाने की सबसे खूबसूरत एक्ट्रेस रही, लेकिन 1973 के बाद Dharmendra के साथ Mumtaz ने कभी कोई फिल्म ना की और ना ही कभी उनके साथ कोई स्क्रीन शेयर की। लेकिन अब 50 सालों के बाद आप एक बार फिर से Dharmendra और Mumtaz को एक साथ देखने वाले हैं, वो भी Indian Idol 13 में। 50 साल के बाद इतिहास रचेगा जब Dharmendra और Mumtaz की जोड़ी एक बार फिर से ऑडियंस के सामने आएगी। ये कोई छोटी बात नहीं बल्कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है। Mumtaz के लुक की बात करें तो ब्लैक शिमरी कोट सूट में एक्ट्रेस बेहद सुंदर नजर आई। हैवी मेकअप और खुले बालों के साथ उन्होंने अपने लुक को कंप्लीट किया। ज्वेलरी और red nail paint cherry on top दिखी। वहीं Dharmendra की बात करें तो हमेशा की तरह Dharmendra काफी हैंडसम नजर आए। Dharmendra ने ब्लू सूट पहना था जिसमें हर बार की तरह वो एलिगेंट और काफी हैंडसम दिखे। अब जब प्रोमो सामने आ चुका है और फैंस को ये पता चला है कि 50 साल के बाद Dharmendra और Mumtaz एक बार फिर से नजर आने वाले हैं, तो ऐसे में लोगों के बीच एक्साइटमेंट का लेवल और भी ज्यादा बढ़ गया है। 50 साल के बाद एक बार फिर से नजर आएंगे Indian Idol 13 में Dharmendra और Mumtaz. 50 साल के बाद दोनों एक बार फिर से स्क्रीन शेयर कर रहे हैं। इस पर क्या है आपकी राय, जल्दी से हमारे कमेंट सेक्शन में आकर बताएं। अगर आपने अभी तक FilmiBeat को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। आप हमारा ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक कीजिए। बॉलीवुड टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए FilmiBeat.